भाजपा और कांग्रेस ने 5 राज्यों के आगामी विधानसभा चुनावों के लिए अपने उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी है, जिसमें राजस्थान के भी उम्मीदवार शामिल हैं। कांग्रेस के उलट बीजेपी राजस्थान में ये विधानसभा चुनाव बिना किसी चेहरे के ब्रांड मोदी पर लड़ रही है, जबकि कांग्रेस के पास मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का चेहरा है। भाजपा ने राजस्थान में पार्टी के चेहरे के रूप में वसुंधरा राजे सिंधिया या राज्य नेतृत्व से किसी भी अन्य नेता को पेश नहीं करने का फैसला किया है। फिर भी वसुंधरा राजे भाजपा की मैच विजेता है। राजस्थान में आगामी 25 नवंबर को मतदान होगा और नतीजे 3 दिसंबर को आएंगे। पार्टी को योग्य उम्मीदवार उपलब्ध कराने, सही मुद्दे उठाने से लेकर अशोक गहलोत के विकल्प के रूप में अपने गवर्नेंस मॉडल को बनाए रखने तक वसुंधरा फैक्टर राजस्थान के आगामी विधानसभा चुनाव में भाजपा को अच्छे परिणाम दिला सकता है। भाजपा ने अपनी दूसरी सूची में वसुंधरा राजे के अधिकांश वफादारों को टिकट दिया है। इससे यह सुनिश्चित होता है कि यदि भाजपा जीती है तो राजे को सीएम की कुर्सी पर अपनी दावेदारी के लिए पर्याप्त समर्थन मिलेगा, जिसका अर्थ यह भी है कि वसुंधरा राजे को पार्टी नेतृत्व का विश्वास प्राप्त है। इसका परिणाम ये हुआ कि वसुंधरा राजे वर्तमान सरकार के खिलाफ फ्रंट फुट पर खेलने लगी हैं और राजनीतिक लड़ाई का नेतृत्व कर रही हैं, जबकि पार्टी के अन्य नेता स्पष्ट रूप से इस मामले में काफी पीछे रह गए हैं। हाल ही में अपने एक वफादार और पार्टी उम्मीदवार के चुनाव कार्यालय का उद्घाटन करते हुए वसुंधरा राजे ने अपने मुख्यमंत्रित्व काल में भाजपा सरकार की नीतियों और कार्यों की तुलना वर्तमान अशोक गहलोत सरकार से करते हुए प्रियंका गांधी के परिवार की प्रत्येक महिला मुखिया को दस हजार रुपए देने के वादे पर सीधा हमला बोला। उन्होंने प्रियंका गांधी पर निशाना साधते हुए कहा, जब आप सरकार नहीं बना रहे हो तो वादा करने का मतलब समझ ही नहीं आता है। ये वादा उनके भाई राहुल के वादे जैसा ही है, जिसमें उन्होंने कहा था कि जैसे ही सरकार बनेगी तो दस दिन के अंदर किसानों का पूरा कर्ज माफ कर दिया जाएगा। पांच साल बीत गए, लेकिन अभी तक किसानों का कर्ज माफ नहीं हुआ। मुखर और आक्रामक वसुंधरा राजे ने राज्य में महिला सुरक्षा का मुद्दा उठाते हुए कहा, क्या आपने कभी सोचा है कि महिलाओं पर अत्याचार के मामले में राजस्थान देश में नंबर वन क्यों है?